Hello friends, welcome back to my channel. आज हम बनाएंगे Holi special kacche chawal ke papad. ये papad आप एक ही दिन में बना के खा सकते हैं और पाँच मिनट में ढेरों papad बना सकते हैं। पहली बार बना रहे हो तब भी परफेक्ट बनेंगे। तो फ्रेंड्स, इसके लिए क्या-क्या सामान ले रखा हमने ये देख लेते हैं। तो सबसे पहले हमने चावल भिगो के रख लिए हैं। आप चावल को ओवरनाइट भी भिगो के रख सकते हैं। मैंने एक कटोरी चावल ले रखी है, नॉर्मल कटोरी जो रोज़ आपके खाने में यूज़ होती है। तो मेरे पास कम टाइम था तो मैंने तीन घंटे के लिए हल्का सा गर्म पानी में इनको भिगो के रख लिया था। अब मैंने इसका पानी हटा लिया है और एक मिक्सर जार में इसको पहले हम ड्राई ही पीस लेते हैं। अभी हमें इसमें पानी बिल्कुल भी ऐड नहीं करना है। तो फ्रेंड्स, एक बार ड्राई पीसने के बाद हम इसमें थोड़ा-थोड़ा पानी ऐड करेंगे। एक कटोरी अगर चावल आपने लिए रखे हैं तो एक ही कटोरी इसमें हम पानी भी लगाएंगे और बहुत ही अच्छा बैटर बन जाएगा। तो हम इसको पहले पीस लेते हैं। तो ये देखिए फ्रेंड्स, इस तरह का ये बैटर बन के रेडी हुआ है। अब एक बड़ा सा बर्तन लेंगे और उसमें हम इस बैटर को ट्रांसफ़र कर देंगे। अब हमने इसमें थोड़ा सा पानी ऐड कर लिया था, कटोरी में थोड़ा सा पानी बचा है तो हम इसी जार में डाल के इसको छाल के इसी में डाल लेते हैं। और टोटल हमारी एक कटोरी चावल में एक कटोरी पानी हमने डाल लिया है। और इस तरह का बैटर होना चाहिए। ये देखिए, अगर आप जो भी स्पैचुला लो वो इस तरह से कोड हो जाना चाहिए, तभी आपका बैटर परफेक्ट होगा। इससे ज़्यादा पतला बैटर नहीं करिएगा और ना ही इससे ज़्यादा थिक। तो ये हमारा बैटर बिल्कुल रेडी है। अब हम इसमें डाल देंगे कस्तूरी मेथी। ये मैंने हाथ से क्रश कर रखी है, इससे बहुत अच्छा फ्लेवर आता है। आप इसे चाहे तो स्किप भी कर सकते हैं। और आधा चम्मच मैं इसमें डाल रही हूँ नमक, थोड़ा सा मैं कुटी हुई काली मिर्च डाल रही हूँ और डाल रही हूँ मैं आधा चम्मच चिल्ली फ्लेक्स। आप चाहे तो इसमें हरे धनिए के पत्ते भी डाल सकते हैं। अच्छे से सारी चीज़ों को मिक्स कर लेंगे। और फ्रेंड्स, अगर आपके पास ये सारी चीज़ें नहीं भी है तो आप सिर्फ papad को नमक के साथ भी बना सकते हैं। इस तरह से हल्के हाथों से इसे मिक्स करेंगे। और फ्रेंड्स, जितनी बार हम इस बैटर को मोल्ड में डालेंगे उतनी बार हम इसे इस तरह से मिक्स करेंगे, क्योंकि चावल नीचे बैठ जाते हैं। और ये इस तरह के ढक्कन तो हर किसी के घर में होते हैं, ये टिफ़िन होते हैं ना जो, उसी का ये ढक्कन है। इस तरह के अगर आपके घर में ढक्कन हो या आप जो मसाले के डब्बे यूज़ करते हैं किचन में, उनके जो प्लास्टिक के ढक्कन होते हैं वो भी आप इसमें यूज़ कर सकते हैं। इनको हल्का सा हम घी से या ऑयल से ग्रीस कर लेंगे। मैं घी से कर रही हूँ, आप ऑयल से भी कर सकते हैं। और हमें एक ही बार इनको ग्रीस करना है, बार-बार नहीं करना है। एक बार ग्रीस करने से हम छः से सात बार इसमें papad बना सकते हैं।
अगर आपके पास ये नहीं है तो इस तरह के स्टील के डब्बे रहते हैं ना हमारे किचन में, इसका भी आप ढक्कन ले सकते हैं। इसमें भी बहुत अच्छे बनते हैं। तो दो मैं ये ले रही हूँ और दो मैं ये ढक्कन ले रही हूँ, दोनों में मैं बताऊँगी आपको। और आप प्लास्टिक के ढक्कन भी यूज़ कर सकते हैं। तो ये देखिए फ्रेंड्स, मैं इनको अच्छे से एक बार घी से ग्रीस कर लेती हूँ। बहुत ज़्यादा घी या ऑयल नहीं लगाना है आपको। अब हम इसमें बैटर डालेंगे। तो बैटर डालने से पहले हमें थोड़ा सा बैटर को चला लेना है और बैटर हमें इसमें बहुत कम डालना है। एक बड़ा चम्मच जो होता है उसके हिसाब से डालना है। ये स्पैचुला में मैंने थोड़ा सा बैटर ले रखा है और इस तरह से हम इसे फैला लेंगे। इसी तरह से हम दूसरा भी फिल कर लेते हैं। थोड़ा सा बैटर डालेंगे और इसको चारों तरफ फैला लेंगे। और ये देखिए मैं इसमें भी डाल ले रही हूँ और इस तरह से इसको फैला लेंगे अच्छे से। तो फ्रेंड्स, जब तक मैं इनको फिल कर रही थी मैंने इस तरह पानी रख लिया था और ये मैंने एक कढ़ाई रखी है और इसमें मैंने ये वाली छलनी रख दी। ये तो सब किसी के घर में होती है, ये दूध वाली छलनी है। और इस तरह से हम इनको रख देंगे। ये देखिए, और हमें एक मिनट के लिए इनको रखना है। जब ये हल्के से ट्रांसपेरेंट हो जाए तो हमें इन्हें निकाल देना है। तो ये देखिए फ्रेंड्स, इस तरफ मैंने ये वाले भी भर के रख लिए हैं दोबारा और अब हम इनको निकाल लेते हैं। तो आप देख पा रहे होंगे ये हल्के से ट्रांसपेरेंट हो गए हैं। तो अब हम इसको ऐसे चिमटे के सहायता से निकाल लेंगे। बहुत गर्म है तो आप केयरफुली निकालिएगा। और अब हम दूसरा बैच डाल देते हैं। तो ये छोटे ढक्कन थे इसलिए दो आ गए, ये अभी मेरा एक ही आ रहा है, ये थोड़ा बड़ा है तो एक एक करके हम बनाएंगे। कोई जल्दबाजी नहीं है, धीरे धीरे से बनाइए आप। और इनको हम थोड़ा सा ठंडा होने देंगे। बिल्कुल गरम गरम में इसको हम उतारेंगे तो ये हमारा जो papad है वो टूट जाएगा। तो इसको हल्का सा ठंडा करके चाकू से इसके कॉर्नर निकाल लेंगे और इस तरह से हम इसको बाहर निकालेंगे। बहुत ईजिली निकल जाता है फ्रेंड्स ये। ये देखिए, आप जितनी पतली लेयर इसमें डालोगे उतना पतला आपका papad बनेगा। मुझे तो ये भी थोड़ा सा मोटा लग रहा है लेकिन परफेक्ट है। आप देख सकते हैं कितना गोल और कितना अच्छा बना है। हल्का सा ट्रांसपेरेंट भी आपको दिख रहा होगा ये।
तो ये देखिए मैंने सारे डीमोल्ड कर लिए हैं और अब इन्हीं ढक्कनों में मैं दोबारा बैटर डाल के इनको दोबारा बना लूँगी। अभी हमें इन्हें ग्रीस करने की ज़रूरत नहीं है। और ये देखिए हमारे इतने सारे पापड़ बन के रेडी हो गए हैं। और ये देखिए ये मैंने जो ढक्कन में बना रखा था इसमें, ये भी बहुत अच्छे से बन के रेडी हो गया है। और बहुत कम टाइम लगता है फ्रेंड्स, पाँच मिनट में आप ढेरों पापड़ बना के रेडी कर सकते हैं। और ये देखिए अगर आप धूप में ना भी डालो तो इसे आप ऐसे ही पंखे के नीचे सुखा सकते हैं। पंखे के नीचे सुखाने में दो से तीन दिन लग जाएँगे और अगर आप धूप में इसके सुखाओगे तो दो से तीन घंटे में ये रेडी हो जाएँगे। तो ये देखिए फ्रेंड्स, मैंने थोड़ा सा इनको धूप में रख लिया है। धूप आज बहुत अच्छी आ रखी थी, तो अभी मैं आपको तल के भी बताऊंगी। तो ये देखिए फ्रेंड्स, ये शाम का वीडियो है और अभी बहुत अच्छे से ये सूख गए हैं, आप देख सकते हैं। और कितने प्यारे प्यारे लग रहे हैं छोटे छोटे से, और कितने अच्छे से सूखे हैं आप देख सकते हैं। तो चलिए अब हम इनको फ्राई कर लेते हैं कि ये कैसे हुए हैं। इस तरफ मैंने ऑयल रख दिया था, ऑयल अच्छे से गर्म हो गया है। तो ये देखिए आप कितने अच्छे से ये पापड़ तल रहा है और अपने से डबल साइज़ में आ गया और खाने में इतना ही ज़्यादा टेस्टी हो रहा था फ्रेंड्स। एक बार आप ज़रूर ट्राई करिए इस रेसिपी को अपने घर में। और घर के बनाए हुए पापड़ों का तो बात ही अलग होता है और अपने घर में Holi में पापड़ ना बने ऐसा कहाँ हो सकता है। तो आप मेरी रेसिपी को ज़रूर ट्राई करिएगा और ट्राई करने के बाद अपना फीडबैक देना मत भूलिएगा। मुझे आपके फीडबैक का इंतज़ार रहेगा। कैसी लगी आपको मेरी रेसिपी कमेंट करके ज़रूर बताएगा। ऐसी कौन सी रेसिपी आप देखना चाहते हैं ये भी कमेंट करके बताएगा। मिलती हूँ आपको नेक्स्ट रेसिपी में, तब तक के लिए बाय बाय, जय माता दी। इसकी क्रंचीनेस ज़रूर देखिएगा और साइज़ देखिए कितना डबल हो गया है। तो चलिए इसकी क्रंचीनेस देख लीजिए और उसके बाद जल्दी से ट्राई करिए अपने घर में ये रेसिपी।
किया जा रहा है। एक ही बार में देख सकते हो, कितना प्यारा सा papad है, प्रॉपर फॉर्म जो है ये निकल चुका है, आप लोग देख सकते हो।